हलो मस्टर सागर आपके लिए घर का डिजाइन रडी कर लिया है आई होप कि ये डिजाइन आपको पसंद आएगा जैसा कि आपको पता है कि आपके लिए हमने ये घर का डिजाइन त्यार किया है इसका 2D मोडल जो हम आपको शेर कर चुके हैं जो की नक्ष्णाजा था इसका 1st floor, ground floor और 1st floor का डिजाइन है जो front elevation के साथ है वो मैं आपको वीडियो के साथ share करने वाला हूँ इसकी proper जानकारी मैं आपको दूँगा डिटेल से सुरू से लेकर आज तक वीडियो देखिएगा और इसकी अलावा इस दिने भी मेरे unknown users हैं वो भी जलू देखिएगा इस वीडियो को अगर अच्छे लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक चुग किजए और Mr. Sagar मैं आपकी ये वीडियो अपने YouTube account पे भी upload करने वाला हूँ तो इसके लिए मैं आपसे permission भी चाहता हूँ किया आप मुझे permission दे और प्लीज कमेंट करके हमें जरूब देए कि आपको ये design किस परकार का लगा तो इस प्लोट का जो size है 9 feet 7 inch चोड़ा है और इसकी जो लंबाई है वो है 80 feet तो इस जवसे से सुरू का हिस्सा जो है Mr. Sagar जी का वो बना हुआ था जिसमें से 3 bedroom बगरा सुरू में ही थे तो वो हिस्सा बनाने के बाद पर शाथ हमने इसको modify किया है तो जो उनका उल्रडी बना हुआ है वो तो बना हुआ ही है लेकिन उसके अलावा किस तरीके से उसको और भी ज़्यादा attractive बना सकते है उस तरीके से हमने इत्यार किया है तो वीडियो को पीछे से मैं आपको बताना सुरू करता हूँ डीटेल में जाने तारी आप कुछ से समझ में आ जाएगी फरनिशिंग का ज़्यादा पाल कम नहीं किया है हमने फरनिशिए बगरा ज़्यादा है नहीं किया है एक civरातना चाहता हूँ सारे DIVARे पीछे की चार इंच में रहने वाली है पीछे की जो वोल है ये सिर्फ नौ इंच में है दौन साइड की दिवारों च यार इंज में रहेंगी जिसमें आपको पीछे की साइड में मिलता है आट फुट दस इंच की छोड़ी जगह की नोफीट साथ इंच चोड़ा यह प्लोट है तो आट फुट दस इंच के सम्थिंग आपको यह चोड़ी मिल जाती है और लंबाई जैसे आप आगी तरह बढ़ते हों ये आपको toilet bathroom मिलता है, toilet bathroom का जो size है वो है 5 feet चोड़ा है और 6 feet लंबा है, पांच वाइचे का ये toilet bathroom है, जो कि काफी comfortable है, after that ये एक धाई feet की लंबाई में आपको ventilation shaft मिल जाती है, उसके परशाथ में आपको kitchen मिल जाती है, kitchen की चोड़ाई यह ये है कि आगी की जो चोड़ाई है दोनों तरफ में, 9-9 इंच की दिवार जिसमें आपको 1,5 feet चली जाती है, जिसमें आपको 8 feet की ही चोड़ाई मिल पाती है, तो ये जगह जो बचती है, ये आप मंदिर के लिए available कर सकते है, मंदिर का इस्थान या पर रख सकते है, उसके इसको उटलाज कर सकते हैं, तो कि first interest में आपको मिलती है, इसकी लगमाई जो है वो लगबग 13 feet की रहने वाली है, 13 feet एक इंच और चोड़ाई है, वो है 8 feet रहने वाली है, और बाहर की तरफ से ये सीडिया चड़ती है, आप step भी count कर सकते हैं, सीडियो को थोड़ी सी height एक इ elevation भी दिखाई देगा, ground floor के बाद जैसे first floor के आते हैं, तो first floor में ज्यादा changes नहीं किये गए है, ground floor को ही follow किया गया है, लेकिन एक मोटा मोटा change यह है, कि जितने भी आपने pillar हमने दिखाई दिए है, corner पे जब दिखाई दिए रहे होंगे, तो इन pillar को सारा weight इतनी के ओपर ही जाएगा, और जितनी भी दिवारे सारी की सारी चार्ज में लेगी है, जैसे कि पीछे से आपको दिखाना सुरू करता हूँ, पीछे की तरह हम सेम एस वही bedroom, ground floor के जैसा है, वही kitchen, वही toilet bathroom और वही OTS, उसके बाद आगे की तरफ की जो चोड़ाई है, वह काफी थोड़ी ज आ सकते हो, personal bedroom भी रख सकते हो, और living area अगर रखना है तो इस portion को भी living area के तरफ पे रख सकते हो, आपने देख रहे हैं कि नीचे से युडिया जो आती है, वह उपर आने के बश्यारत कोमर हो जाती है, तो इस में से जैसे ही उपर की तरफ जाएंगी, यहापे आपकी partition की wall ल आ सकते हैं, या फिर आप PVC seat से भी इसको partition कर सकते हैं, वो depend करता है कि आप इसको किस तरीके से partition करना चाहते हैं, तो overall ground floor के जैसा ही first floor रहने वाला है, लगिन इसका front elevation का design जो है, वो थोड़ा सा attractive दिखाई देने लग जाएगा, जैसे आप उपर की तरह बढ़ते हो, एक बार की तरफ में स्टेर ऊपर नहीं जाती हैं, सीधी है, सीधी है, यहाँ तक आती है, उसके बाद खता हुनाती है, पीछे का portion में आपको पूरी चट मिलती है, खुली आप इसके boundary बना कर को आज अच्छे तरीके से आप बैटनी का area बना सकते हैं, मतलब खुली चत ही रहेगी, भी कोई आपको दिक्कत आती है, डिजाइन को ले करके, नक्षे को ले करके, वो आप हमें contact कर सकते हैं, पर्शनली आपका number मारे पास है, तो आप हमें contact करके अपने लिए कुछी भी और अलग तरीके से डिजाइन बनवा सकते हैं, तो हमसे काम करवाने के लिए हमेशा की त प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक चलू करें दोस्तों